नमस्कार दोस्तों चैनल में आप सभी का स्वागत है और आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने मुबाइल फोन से रेलवे की जनरल टिकट या फिर अनारच्छी टिकट बुक कर सकते हैं तो दोस्तों इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको पेटियम के थुरू बताया था कि कैसे आप रेजर्वेशन मतलब रेलवे की जो आरच्छी टिकट होती है वो बुक कर सकते हैं लेकिन इस वीडियो में आपको बता हुआ कि आप जर्णल खिटिकट कैसे आसानी से अपने मुबाइल फोन से बुक कर सकते हैं तो आपको मैं वीडियो को जातर लंबी नग करते हुए असानी से बता हुआ कि सबसे पहले आपको रेलवे का एक ऑफिसियल एप है जो रेलवे नहीं लाँच किया है तो उसको आपको डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है UTS इसको आप अच्छे से चेक कर लीजेगा मैंने पहले से डाउनलोड किया हुआ है मतलब ऐसे लोगों की कई आप आते हैं तो उससे आपको पहचान लेना है अच्छे से देख लेंगे वन मिलियन मतलब अच्छे खासे डाउनलोड होंगे और जो यह डेवलेपर है वो सेंटरल फॉर रेलवे इंफरमेशन होना चाहिए तो चलिए मैंने इसको पहले से डाउनलोड किया तो मैं उसको उपन करता हूँ और सबसे मेन बात इसको यूज करने के लिए आपको आयर से टीसी की आईडी बिल्कुल भी नहीं लगेगी आप इसमें नॉर्मल साइंग अप करके इसका यूज कर सकते हैं तो यहां पर मैंने अल्रेडी लॉग इन हो गया मैं आपको करके दिखा देता हूं लॉग आपको दो अप्सें मल जाएंगे लॉग इन और रजिश्टर आप नॉर्मल जो लॉग इन रजिश्टर होता है मूबाईल लंबर नाम इसके दोरा कर सकते हैं तो मैंने पहले से ल कर सकते हैं कुछ चार्जेस होते हैं जो रेलवे के वो करटेंगे बुकिंग हिस्ट्री मतलब आपने अभी तक इतनी वे टिकट बुक की हैं यहां पर हुस्ट्रिम सो होंगी और वैलेट इनका जो एक खुदका एक वायलेट है जिसमें आप पैसे लूट करके रख सकते हैं अपने मुबाइल फोन पर अगर आपका मुबाइल फोन आफ हो जाता है तो आप बैदाओ टिकट माने जाएंगे तो चलिए यहां पर हम बुक टिकट पर जाते हैं ज्यादा लेट ना करते हुए यहां पर भी आपको कुछ ऑप्सन मल जाएंगे नॉर्मल बुकिंग जिसक मंतली पास बनते हैं ट्रेंट के वो प्रिक्फर्म टिकट का मतलब तो आपको पता ही होगा तो चलिए हम नॉर्मल बुकिंग पर क्लिक करते हैं यहां पर भी आपको दो ऑप्सन मिलेंगे सबसे पहला है बुक एंड ट्रेवल पेपर लेस्ट दूसरा है बुक एंड प्रें प्रेंट आउट चाहे तो इस्टेशन का ओप्सन सायद होगा वहां से भी आप ले सकते हैं तो इन दोनों में खास बात यह है सिर्फ पेपर की खास बात नहीं है दूसरी खास बात ही है कि आप जो प्रिंट वाले जो पेपर है इसकी टिकट अगर आप बुक करते हैं तो आ इस उसमें आपका जो जहां पर आप खड़े हैं आपको जीपस अपना ओन वैसे अल्रेडी हो जाएगा इसे आपको जब भी आप उपन करेंगे तो तो यहां पर आपका जो नियरस टेस्टेशन है वो आल्रेडी आ जाएगा उसके सिवा आपके पास एडिट करने का कोई आ अपना जो नजदी की रेलवे स्टेशन है वो सिलेट करें और जहां पर जाना है वो से लेक्ट उसको डाल दीजे आप कुछ भी डाल सकते हैं यहां पर तो चलिए यहां पर मैंने इसको सिलेट करके डन कर दिये डेमों के लिए एक कोशिस करता हूं कि आपको एक टिकट नहीं कर सकते हैं, आपको इस्टेशन से कुछ दूरी पर होना होगा, तभी आप टिकट बुक कर पाएंगे, यह रेलवेकर रूल है, और आपका GPS इसलिए यूज़ होता है, तो चलिए हम यहाँ पे, अभी इस्टेशन सायद मैं दूर हूँ, तो करके देखते हैं, तो देखी यहाँ पर मैंने OK किया, तो यहाँ पर आपको 2-3 option मिल जाएंगे, recharge, our wallet, other payment option और exit, our wallet का मतलब अगर मैंने our wallet में पहले से balance रखा होता, upload करके, add money करके, तो मैं direct यहाँ से single click में book कर लेता, other payment method में फिर मैं ptm या फिर mobi quick का side option है, wallet का, जिसका use करके मैं debit card से भी payment कर सकता तो चलिए मैं दूसरी option select करता हूँ, तो यहाँ पर देखी, मुझे बता दिया कि यहाँ से यहाँ की जो किराया है वो 10 रुपए है, तो मैं इसको book करता हूँ, book ticket क्लिक करके, यह app अभी कुछ में मनलब slow work कर रहा है, जो normal railway करता ही है, मैं ऐसा कोई भी app हो, या फिर reservation का option हो कोई बड़ी बात नहीं है, तो चलिए जब तक यह चकरी घूम रही है, मैं वीडियो को pause कर देता हूँ, ताकि आप आसानी से देख पाए है, तो देखिए दोस्तों, उस click के बाद कुछ ऐसा option आपके पास आएगा, मैंने एक बार जो reservation था, मतलब जो ticket थी booking वो फैल हो चु अधरवाइस आपको R wallet में लोड करके रखना पड़ेगा, तो चलिए मैं Paytm सेलेक्ट करता हूँ, और Mac payment करता हूँ, तो यहाँ पर payment करने के लिए मुझे debit card से सीधो option आगे है, कि आप Pay कर सकते हूँ, भलाई आपकी Paytm में ID ना भी बनी हुई है, यह एक अच्छी बात है, तो चलिए हम यहाँ से Pay करते हैं, मैं card number डालता हूँ, जब तक लिए वीडियो को रोगा, तो दोस्तो मैंने यहाँ पर debit card का number अभी 4 रंग कम डाला है, जो कि मैं अभी डालके, मतलब पूरे complete debit card का number डालके, यहाँ पर Pay Now पर क्लिक करूँगा, उसके बाद मैं आपको दिख करना होगा, तो दोस्तो मैं आपको आपकी जानकारी के लिए मैंने पहले भी बताया था, कि वो जो ticket थी वो पहले वाली cancel हो चुकी थी, तो मैंने दूसरा station change करके, बिर सिंगपूर से उमरिया के लिए book किया था, तो देखिए, ऐसी कुछ ticket आपको दिखाई देगी, यहाँ पे, मतलब, charges लिखे हुएंगे, दस रुपए, जो लगे है, UTS number, बिर सिंगपूर से उमरिया, टिकट साधारण है, paper list और जो दूरी है, वो 30 km है, अब आपको, जब भी आपको, मतलब, आप सफर करेंगे, तो आपको यह जो ticket है, यह आपको दिखाना ही होगा, otherwise, मतलब, आ आप बेदाउट टिकट माने जाएंगे, तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा, सेर कीजेगा, और कोई डाउट हो तो जरूर कमेंट कीजेगा,